गूड मानिंग चैंपियंग आपके आपके दीध आपके दिया गया है तरग और द्वाया जैसे की हम ने यह सेवंध इसकी रिजम करने जा रहे हैं So let's start, class एक तराक के वे तैर रहा है, पास ही एक मैदान है, फुदर गवया गा रहा है Class नाम का एक लड़के है जो जो तलाब में तैर रहा है, स्विमिंग कर रहा है पास ही एक छोटा सा मैदान है, वहाँ पे गवया गा रहा है, सिंगर गा रहा है तबी तराक नदी से बाहर आया साथ ही कवैया साथ उसकी बैण बैठी हुई है शयली तभी फिर नदी से बाहर आता है कपड़े पेंकर त्यार हुआ कवैगे के पास जाकर उसने गाना सुनने लगा पिर बैदल चलते हैं वह सेर करने लगे गवैया ने बताया मेरा भईया सैनिक है तराक ने बताया के मेरा भईया बैड़ कर भी चलाता है So, dear student, I hope यह आपको अच्छे से समझ आ गए यह story, शोटी सी So, next time यह करेंगे मेरा बैया सहने किसने किस को कहा था किसने बॉला था कि मेरा बैया सहनी के किस को पूला था तेरा को, ठीक है Next है मेरा बैया बयाघड़ी चलाता है किसने बोला तेरा आतने बोला था न मेरा बहुत बैर गरी चला था किसको बोला था गवये को ठीके स्प्रेंड स्नेक्स हैं सेम तुक वाले हमने वर्ड लिखने हैं सेयर से क्या लिखा था हमने पैर आपने भी क्या लिखना है पैल जैसा वैसा आप वैसा यहाँ पे लिखा है आप कैसा भी लिख सकते हो यहाँ पे जो आपको अच्छा लगे याद हो जाए आपको नेक्स है मया भाईया क्या लिखे हमने भाईया बैल मैल ठीक है ना नेक्स है प्रश्णों के उत्र पूरे करो किलाश क्या है क्या है क्लाश एक तेराक है सो हमने क्या लिखा है यहाँ पे तेराक ताको बड़े की मातरा राकवा की मातरा क्या बना तेराक नेक्स्ट है कौन गारा है कौन गारा था साथ के मदान में गवया कौन गारा था गवया गवया की बेहन कौन है कौन है गवया की बेहन उसके साथ देखो यहां पर बताया गया है उधर गवया का रहा है था उसकी बेंट चैली बठी क्या नामे शैली उसकी सिस्टर क्या क्या नामे गवया की बेंट का जो सिंगर गा रहा था क्या नामे शैली क्या है गवया शैली नेक्स्ट है चित्र के सही नाम पर सही खानिशान लगाओ यह क्या है यह है ईनिमल कौन सा शयर कोई अनिमल थोड़ना अपता है तो घटे कैसा यह पैसा है यह केंगरा यह क्या है क्या है केमरा आपने सही का निशान लिगाना है है एना इंट्रस्टिंग, so my dear students आपने ये तरह का रगवहिया इसको अच्छे से रिड करके फिर इसके अभ्यास की फिर से आपने रिविजन करनी है और आपने इसको पढ़ना है और लिखना भी है ताके आपकी अच्छे से प्रेक्टर हो सके स्तंबर एक्जामिनेशन के लिए, so my dear students, thank you and have a nice day.